दोस्तों आप सभी को हमारा प्यार भरा नमस्कार स्वाधत हैं हमारे यूटीब चैनल पर आप सभी का आप सभी को प्यार भरा नमस्कार दोस्तों आप सभी खुश रहें स्वस्त रहें इसी सुब कामना प्राथना के साथ एक बाते से उपस्तितू हूँ आप सभी के लिए लेकर सपनों की बाते हैं और कुछ सपने तो हम सभी आख पूल कर देखते हैं और कुछ बंद आखों से देखते हैं लेकिन जो हम बंद आपों से देखते हैं सपने सास के अंसार उसका भी प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है कुछ ना कुछ जो गटनाएं होने वाली होती है उसको सपने संकेत देते हैं अच्छी बुरी जो भी गटनाएं होने वाली होती है पविश में और प्राचीन गंतों में तो सपनों पूरा सास रहा है और इसके फ़लों पर विस्तार से भ्याविया भी की गई है कुछ सपना ऐसे होते हैं जो हर किसी को नहीं आते हैं दुरलव होते हैं और कुछ सपने तो लगबर सभी लोग देखा है लेकिन दोस्तों शुब अशुब ये जो फल होते हैं ये हमारे भविशे से जुड़े होते हैं दोस्तों आईए चलते हैं और आज की वीडियो में हम लोग जानते हैं कि अगर सुपने में आपने मोर को देखा है तो आपके जीवन में उसका क्या पहिणाम हो सकता है तो दोस्तों सो अपने सास के अंसार मोर पक्षी देखना बहुत ही शुब माना जाता है ये आपके जीवन में खुशी का संकेत देता है अगर आपने साथ में मोर और मोर नहीं की जोड़े को एक साथ देखा है तो आपके दामपत्य जीवन के लिए बहुत सुभ है अगर अभी तब किसी बात को लेकर मन मुटाव था तो वो सीगरात सीगर नश्ट होगा और फिर से प्रेम का संबन होगा तो ये साथी सुधा लोगों के लिए बहुत सुभ है और अगर कोई देख रहा है जमीन पर मोर बैठा हुआ है तो ये दोस्तो थोड़ा अच्छा नहीं माना जाता है ये आपके जीवन में कोई दुरभाग ये कोई घटना घटित हो सकती है और घर में आपके बिमारी आ सकती है परिवार की चिता किसी कारणों से बढ़ सकती है और आपने अगर देखा है सपन में की मोर को उसके जो पीछे के पंक है वो नुचे हुए है पंक नहीं है तो इसका ये अख है कि आपके जीवन में कोई ऐसी खटना होगी जिससे मुकदमा होगा और सजा भी आपको मिलेगी तो आपको अभी कोई ऐसा कार नहीं करना है जिससे आपके जीवन में इस तरह का कोई कार हो अगर आपने सपने में देखा है कि मोर चोंच में कुछ लिये हुए जा रहा है तो ये सपना अशुब माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि आपके सत्रू और आपसे लडाई देखती है और अगर सपन में आपने बोलते हुए मोर को देख रहे हैं तो ये सपना अच्छा नहीं माना जाता है अगर किसान देखता है तो उसके लिए अच्छा है लेकिन साधारन लोग देखते हैं तो उसके लिए अच्छा नहीं माना जाता है अगर सपने में आपने एकांथ में किसी प्रिक्ष पर मौर को बैठे विये देखा है तो भी आपको सत्रों से गंभीर खत्रा हो सकता है लेकिन अगर सपन में मोर को नाचिते हुए देखा है आपने जमीन पर या ब्रिक्षपर तो ये बेहर सुझ और सवभागी की सुचना देता है ऐसा सपना ये सपना आपके भविश में सुंदर संतान प्रेम और सुखी जीवन के ओर संकियत करता है अगर कोई रोगी देखता है तो वो बिना दवा के ही स्वस्त हो सकता है हो जाएगा अगर जेल में बंग कैदी देख रहा है ऐसा सपना मोर को नाचते हुए तो सीकर आती सीकर वो कैद से छुटेगा कोई ऐसा कार्व होगा और अगर कोई विजनस या व्यापारी मोर को नाचते विए देख रहा है तो उसके व्यापार में लाव या दूसरा उद्ध्योगी सुरू होने की सम्हावनानी करभविस्दे में बन सकती है तो दोस्तों ये रहार सपने में मोर को देखने का सुबा सुपर्डाम और भी बहुत सारी जानकारिया है आप सभी के लिए मेरे पास विपिनास की वीडियो में बस यहीं तक था सफर लेकिन अगले वीडियो में जानने के भी नई जानकारी को हमारे चैनल को जोड़ी सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी करें, कबेंड भी करें, सब्सक्राइब भी करें दोस्तों जिससे आगे की हर जानकारी आसानी से आपका थम पहुंचा पहे तो दोस्तों इसी तरह चुड़े रहिए आप सभी हमारे साथ, आप सभी का बहुत बहुत धन्वान भासकार